नमस्कार, मेरा नाम है साजेब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next nine news nation. Eknath Shinde ने उद्धव ठाकरे गुट में टूट करके भाजपा के साथ गठबंधन कर लिया। टूट करने के लिए भाजपा ने एकनाथ शिंदे को एक गिफ्ट भी दिया। गिफ्ट में उन्हें maharashtra के मुख्यमंत्री का तथाकथित ताज पहना दिया गया। तथाकथित शब्द का इस वजह से प्रयोग कर रहे हैं क्योंकि मुख्यमंत्री का बस एक बैनर जो है उनके नाम के आगे लग गया है, बाकी सारा चीज जो है maharashtra में वो तो देवेंद्र फडणवीस ही संभाल रहे हैं, ये बात भी जग जाहिर है। देखिए अब क्या हुआ है कि एकनाथ शिंदे को ना उगलते बन रहा है ना निगलते बन रहा है। चालीस विधायकों संग बागी होकर के भाजपा में आए और अपने विधायकों को उम्मीद जताई कि maharashtra की जनता का भरपूर समर्थन मिलेगा, लेकिन उनके ही बागी विधायक अब उनसे नाराज चल रहे हैं। भाजपा ने उनके साथ ऐसा दोहरा खेल खेला कि एकनाथ शिंदे की अब हालत खराब हो चुकी है। maharashtra में भाजपा ऐसी पार्टी है जिसका इतिहास रहा है कि जिस भी पार्टी के साथ जुड़ती है उसे खा जाती है। तो कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे का जो वर्चस्व है maharashtra में, उसे भी खत्म करने पर भाजपा काम कर रही है। वेदांता फॉक्सकॉन नाम की कंपनी से जनवरी में महाविकास अघाड़ी सरकार की डील हुई थी कि maharashtra में जो है एक दशमलव चौवन लाख करोड़ का कारखाना लगेगा। कारखाना लगने से maharashtra में जो है काफी ज्यादा विकास होता। maharashtra की में विकास की जो गाड़ी थी वो काफी ज्यादा तेजी से आगे बढ़ने लग जाती। लेकिन विडंबना देखिए कि सरकार टूटी और उद्योग मंत्री बिजी हो गए, और नई सरकार जब बनी तो उद्योग मंत्री और एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस को इतना समय कहां था सभाओं से कि वो जाकर के उस डील के बारे में सोच सकते। लेकिन उस फैक्ट्री को, उस कारखाने को जो है गुजरात में शिफ्ट कर दिया गया। जी हाँ, भाजपा ने जो यहाँ मास्टर स्ट्रोक खेला वो गुजरात चुनाव में भाजपा को जो है जन्नत दिखा सकता है। जी हाँ, क्योंकि भाजपा ने देख लिया था कि कैसे उनकी पकड़ गुजरात में कमजोर होते जा रही है। आम आदमी पार्टी समेत कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा से किस तरीके से उन्हें घात हो सकता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है वेदांता फॉक्सकॉन की जो फैक्ट्री है वो उन्होंने गुजरात शिफ्ट करा दी। एकनाथ शिंदे के तमाम नेता उनसे ही जो है बागी हो गए, उनसे ही जो है नाराज चल रहे हैं। लगातार विपक्ष हमला कर रहा है। महाविकास अघाड़ी के तमाम नेता, चाहे शरद पवार की बात करें, आदित्य ठाकरे की बात करें, उद्धव ठाकरे की बात, यहां तक कि मनसे प्रमुख राज ठाकरे भी जो है अब एकनाथ शिंदे का विरोध कर रहे हैं। तमाम नेताओं का विरोध अब एकनाथ शिंदे को अकेले झेलना पड़ रहा है। याद दिलाए शरद पवार की जो एक भविष्यवाणी थी कि छह महीने से ज्यादा ये सरकार नहीं चलेगी, और ठीक ऐसा ही हो रहा है, सरकार में उथल पुथल की स्थिति जो है वो लगातार तैयार हो चुकी है। एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री तो बना दिया, लेकिन उनसे काम जो है भाजपा अपना निकाल रही है। maharashtra के लिए जो आई फैक्ट्री थी उसे गुजरात में शिफ्ट करा दिया ताकि गुजरात में वोट बैंक साधा जा सके और maharashtra में तो उनका वर्चस्व अब बढ़ ही जाएगा और एकनाथ शिंदे को खा ही जाएंगे। और एकनाथ शिंदे भी इस बात को कहीं ना कहीं भाप चुके हैं कि भाजपा अब मेरा अस्तित्व खत्म करने के लिए लगी हुई, क्योंकि इतनी बड़ी जो डील maharashtra के साथ हुई थी उसको कहीं ना कहीं गुजरात में शिफ्ट कर देना भाजपा के दोगले राजनीतिक रवैये को जो है साफ तरीके से दर्शा रहा है। अब एकनाथ शिंदे के लिए maharashtra में मुश्किलें खड़ी हो गई है, लेकिन अब देखना ये दिलचस्प होगा कि एकनाथ शिंदे अभी भी अपनी चाल भाजपा की चाल को समझ पाते हैं या फिर तब तक नहीं समझ पाते जब तक उनका राजनीतिक वर्चस्व maharashtra से धूमिल ना हो। फिलहाल आज की इस खबर में इतना ही। तब तक के लिए बने रहें और देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज।